हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे useful tips and tricks लेके आई हूँ। साथ ही कुछ हमारे पास बेकार सामान जो पड़े होते हैं उनको हम यूज़ करके अपने घर को कैसे ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को पूरा देखिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो चलिए देख लेते हैं हमारा पहला useful tips. यहाँ देखिए हमारे पास मेडिसिन तो आते ही हैं और साथ ही आते हैं इस तरह के रेफर, और हम क्या करते हैं, खाली समझकर इसको बाहर फेंक देते हैं। तो इसी खाली रेफर का आज मैं बहुत ही इम्पोर्टेंट आपको एक यूज़ बताने वाली हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे पास जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं, आधार कार्ड, लाइसेंस, इनको रखने के लिए हमें कोई कवर की ज़रूरत होती है ताकि ये एक जगह पर रहे और फटे भी ना। तो आप देखिए इसका यूज़ कर सकती हैं, बहुत ही यूज़फुल है, परफेक्ट तरीके से ये आ जाता है और बिल्कुल भी देखिए ये इधर उधर नहीं होंगे और बहुत से आपके जो भी कार्ड हैं इंपॉर्टेंट वो सारे इसमें आ जाते हैं। तो एकदम फिटिंग का ये बॉक्स है, इस तरह से आप इसका रीयूज़ कर सकते हो। आपको ये तरीका कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए बढ़ते हैं हमारी नेक्स्ट टिप की तरफ। यहाँ मैंने ली है हरी मिर्ची। तो देखिए हरी मिर्ची को हमें लंबे टाइम तक स्टोर करके रखना होता है, लेकिन चाहे कितना भी अच्छे से रखें लेकिन ये थोड़ा नरम पड़ ही जाती है। और फिर हम हरी मिर्ची का एक का तो सब्ज़ी बना नहीं सकते, इसके साथ हमें और भी सब्जियाँ चाहिए होती है। तो हम क्या करते हैं, ताज़ा फ्रेश सब्ज़ी जो लेके आते हैं वो देखिए इस तरह से इस जाली में भर देते हैं। तो फ्रेंड्स इसका एक कारण ये होता है कि हम ध्यान से अगर सब्जियों को नहीं रखेंगे तो हमारी सब्जियां जो है वो जल्दी से सड़ जाएंगी। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने पहले वाली जो हरी मिर्ची है वो नीचे रखी है और अब मैं जो ताज़ा सब्ज़ी रख रही हूँ वो इसके ऊपर रख रही हूँ। तो हम अगर इस तरह से सब्जियों को रखेंगे तो हमारी जो पहले वाली सब्ज़ी है वो ऐसे ही ख़राब हो जाएगी थोड़ी। तो देखिए वो नरम पड़ी हुई है और अगर हम उसको ज़्यादा इसी तरह से रखेंगे तो वो ख़राब हो जाएंगी। और हम क्या करते हैं, जब भी सब्ज़ी लेके आते हैं तो इस तरह से ऊपर वाली जो सब्ज़ी होती है उसको हम पहले यूज़ करते हैं। तो आपको क्या करना है, अगर आप इस तरह से रखोगे तो आपकी पहले वाली सब्ज़ी जल्दी से ख़राब हो जाएगी और आपके पैसे भी वेस्ट होंगे। तो आपको क्या करना है कि ताकि आप सब्जियों को लंबे टाइम तक भी चलाएं और सब्जियां क्या है आपकी ख़राब भी ना हो, तो इसके लिए आपको क्या करना है कि जो पहले वाली सब्ज़ी है उसको देखिए आप पहले ऊपर रखिएगा, ताकि क्या है कि एक तो ख़राब भी ना हो और जब भी आप सब्ज़ी को कट करें, यूज़ करें बनाने में, तब आप पहले वाली सब्ज़ी का पहले यूज़ कर ले। तो ये बहुत ही यूज़फुल टिप है। इस तरह से आप सब्जियों को लंबे टाइम तक स्टोर करके रख सकते हो, जो आपका फिजूल खर्च होता है उसको भी आप बचा सकते हो। तो यहाँ देखिए जब भी हमारी सब्ज़ी नरम पड़ जाती है या फिर हम सोचते हैं कि ये ख़राब हो चुकी है, इसको हमें बाहर फेंक देना चाहिए, तो उससे पहले आप ये वाली टिप है वो ज़रूर देख लें। आपको क्या करना है कि जब भी देखिए नरम सब्जियां होती है आप उसको कट करने जा रहे हैं, उससे पहले आप थोड़ा सा बर्फ़ डाल लीजिए। बर्फ़ डालने से ये होता है कि नरम जो पड़ी हुई सब्जी है वो ताज़ा फ्रेश जैसी सब्जी हो जाती है और कट करने में भी आसानी होती है, सब्जी भी स्वाद बनती है।
तो ये छोटी सी टिप बहुत ही काम आएगी आपकी, ज़रूर से इसको ट्राई करिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं हमारी नेक्स्ट टिप की तरफ। यहाँ देखिए कोई भी सामान जब हम मंगाते हैं बाज़ार से तो ये पॉलीथीन में ही आते हैं और पॉलीथीन कभी कभार तो ऐसा होता है खुलती ही नहीं है और फिर हम क्या करते हैं इसको खींच के फाड़ देते हैं, तो इससे ये पॉलीथीन वेस्ट हो जाती है। तो आज मैं आपको एक छोटी सी टिप बताऊंगी जिसके थ्रू आप आसानी से पॉलीथीन को खोल सकते हैं। तो आपको क्या करना है, एक पार्ट देखिए इस तरह से पकड़ के इसको घुमाना है, तो घुमाने से ये पतला हो जाएगा और आप इस तरह से इसको निकाल लीजिए। तो ये आसानी से देखिए लूज होके निकल जाती है। तो इस तरह से आप पॉलीथीन को खोल सकते हो, चाहे कितनी भी टाइट क्यों ना हो। अब देखिए हम इसको गांठ लगाना भी बताते हैं ताकि ये आसानी से खुल जाए। यहाँ मैंने एक तो देखिए सीधी गांठ लगा दी है, एक हम जब लगाएंगे तो ऊपर का देखिए एक को हम आधा इस तरह से अंदर डालेंगे, आधे को बाहर ही रखेंगे ताकि ये खींचने से देखिए इस तरह से खुल जाए। तो ये भी एक छोटी सी टिप है, बहुत ही आपके काम आएगी। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला useful tips. तो देखिए फ्रेंड्स होता क्या है कि कभी-कभार हम जब राशन पानी लेके आते हैं, चाहे दाल हो चावल हो कुछ भी अनाज हो, तो हम क्या करते हैं कि इसको कंटेनर में डाल के रखते हैं और थोड़ा बहुत अगर बच जाता है तो हम इसको बंद करके रख देते हैं, जिससे कभी-कभार तो ऐसा होता है कि ये गिर भी जाता है, बिखर जाता है। तो इसके लिए मैं एक छोटी सी टिप बताऊंगी। देखिए ये जो टिप है ये उन लोगों के भी काम आएगी जो जेंट्स लोग अलग रहते हैं, तो उनको भी ये पसंद आने वाली है और उनके काम भी। तो आपको क्या करना है, एक लेना है खाली बोतल। तो हमारे पास देखिए इस तरह के शैम्पू की बोतल होते हैं, पानी के होते हैं, कोल्ड ड्रिंक के होते हैं, तो वो आप एक खाली बोतल ले लीजिए और इसका देखिए ऊपर का पार्ट यहाँ पे आप कट कर लीजिए। तो देखिए मेरे पास ये पहले से कटा हुआ था, तो इसी का मैं कुछ एक ऐसा होल्डर बनाने वाली हूँ जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। और फ्रेंड्स वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें क्योंकि आपके लिए कुछ ऐसी useful tips भी होंगी जो शायद आपके काम भी आ जाए। तो यहाँ देखिए करना क्या है कि कैंची से इसको जो एक्स्ट्रा पार्ट है इसको हम कट कर लेंगे। तो यहाँ देखिए मैंने कुछ इस तरह का ये बना लिया है। अब देखिए हम इसका यूज़ कैसे करेंगे। तो देखिए जब भी हमारी दाल चावल जो बच जाते हैं वो बचे हुए पॉलीथीन में रहते हैं, तो आपको क्या करना है, ये माउथ पार्ट जो हमने कट किया है वो हम देखिए इसके ऊपर इस तरह से पॉलीथीन में लगा देंगे। फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया सा हमारा एक छोटा सा कंटेनर बन के तैयार है। इसको देखिए हम परमानेंट रख सकते हैं और कोई भी इसका झंझट नहीं है और इसको हम बंद करके भी रख सकते हैं। अब देखिए जब भी हमें दाल निकालनी हो तो हम इसको सीधा खोल के भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ मैं आपको खोल के भी दिखा रही हूँ। तो देखिए ये जो ढक्कन है इसको आप निकाल लीजिए और फिर आपको अगर दाल जितनी भी यूज़ में लेनी है आप इसे आसानी से देखिए निकाल सकते हो। तो ये बहुत ही यूज़फुल टिप है, इस तरह से आप इसको ट्राई ज़रूर करिएगा। आपको ये टिप कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं हमारी नेक्स्ट टिप की तरफ। यहाँ देखिए मैंने लिए हैं चार्जर, ईयरफोन। तो हम क्या करते हैं इनको निकाल के देखिए इस तरह से रख देते हैं, जिनकी वजह से ये उलझ जाते हैं और ईयरफोन चार्जर जल्दी से ख़राब हो जाते हैं। तो ये ख़राब भी ना हो और थोड़े से स्पेस में आ जाए, तो इसके लिए आपको लेना है बोतल का पार्ट। तो ऊपर का जो पार्ट है वो आप कट कर लीजिए। यहाँ देखिए मेरे पास कटा हुआ था तो इसको मैं तो थोड़ा और कट कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, इस तरह की बोतल जो खाली हो जाते हैं हम क्या करते हैं, बेकार समझकर बाहर फेंक देते हैं। तो इनका हम घर में बहुत ही बढ़िया तरीके से अलग-अलग तरीक़ों से इनको यूज़ कर सकते हैं अपने घर को ऑर्गेनाइज करने के लिए। तो यहाँ देखिए मैंने माउथ पार्ट कट कर लिया है। अब देखिए ये जो ईयरफोन है, चार्जर है, आप इसको अच्छे से समेट लीजिए और इस तरह से माउथ पार्ट में डाल लीजिए। ये बहुत ही बढ़िया तरीका है, इस तरह से आप ज़रूर से ट्राई करिएगा। आपको ये तरीका कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए बढ़ते हैं हमारी नेक्स्ट टिप की तरफ। यहाँ देखिए मैंने लिया है शॉपिंग बैग और ऊपर के पार्ट आपको कट कर लेना है। अब देखिए हमें क्या करना है, ये थोड़ा बड़ा है तो इसको मैं नीचे से भी कट कर लेती हूँ। कट करने के बाद हमें देखिए इस तरह से कुछ इसको करना है। फ्रेंड्स, यहाँ मैं जैसे वीडियो में कर रही हूँ सेम आपको ऐसे ही करना है और ये जो आपको तरीका है बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है, तो इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। यहाँ देखिए मैंने इसको डबल कर लिया है। अब देखिए ये तो बचे हुए पार्ट है, इसको भी मैं थोड़ा कट कर लेती हूँ और अच्छे से इसको डबल करके जो एक्स्ट्रा में है इसको भी मैं यहाँ पे कट कर लेती हूँ। कट करने के बाद देखिए हमें क्या करना है, नीचे से इसको सीलना है। तो आप चाहे तो सुई से सील सकते हो हाथ वाली, या फिर मशीन से भी सील सकते हो। यहाँ मैं हाथ से ही सील के बता रही हूँ ताकि क्या है, किसी के पास मशीन होती है, किसी के पास नहीं होती है। अगर नहीं है तो भी वो ये काम कर सकती है। तो यहाँ देखिए मैंने नीचे से सिलाई कर ली है। करने के बाद इसको हमें करना है फोल्ड। फोल्ड करने के बाद देखिए हमें बीच में एक सिलाई लगानी है और एक हम लगाएंगे ऊपर की साइड में। देखिए यहाँ पे और ऊपर की साइड में। तो चलिए यहाँ मैंने दोनों साइड में सिलाई लगा ली है। लगाने के बाद ये जो ऊपर के पार्ट है इसको देखिए हमें इस तरह से सिलना है। तो सिलने से पहले हमें इसमें हैंगर डाल के फिर इसको सिलना है। यहाँ देखिए आप देख सकते हो मैंने अच्छे से इसको सेट कर लिया है और नीचे से देखिए हम इसको थोड़ा कट करेंगे। तो यहाँ मैं थोड़ा कट करूँगी सिलाई के नीचे। अब ये प्लेन दिख रहा है तो इसको डेकोर करने के लिए आप लेस लगा सकते हो या फिर मेरी तरह देखिए दो बूंटी भी यहाँ पे लगा लीजिए। तो यहाँ मैं ग्लू से लगा के और अब आप देख सकते हो कितना ये सुंदर लग रहा है। इसको आप मल्टीपल तरीक़ों से यूज़ कर सकते हो, चाहे तो आप अपने किचन में कर लीजिए या फिर मेकअप का सामान रखने में भी इसका यूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको सबसे useful tips कौन सी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी यूज़फुल वीडियो के साथ। Bye bye, take care.